नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान स्टाफ नर्स और महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता यानी कि जीएनएम और एएनएम की जो 2018 की भर्ती है उसका जो फाइनल जो प्रोसेसिंग है वो लगभग कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों, जब आप ज्वाइन करेंगे या आगे भी जो जानना चाहते हैं कि राजस्थान में स्टाफ नर्स और महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता यानी कि एएनएम को कितनी सैलरी मिलती है, प्रोबेशन काल में कितनी सैलरी मिलती है और प्रोबेशन के बाद कितनी सैलरी बन जाती है, तो टोटल हम इस पर चर्चा करेंगे। कंप्लीट वीडियो शुरू से लेके अंत तक जरूर देखें और जिन साथियों का 2018 एएनएम और जीएनएम में सिलेक्शन हुआ है वो भी इस वीडियो को कंप्लीट देखें कि उनको दो साल जो प्रोबेशन का होता है परिवीक्षा काल का, उसमें कितनी सैलरी मिलती है और उसके बाद आपकी सैलरी क्या बन जाती है। जी हाँ दोस्तों, कंप्लीट वीडियो पूर्ण विश्लेषण के बाद आप लोगों के लिए। तो जी हाँ दोस्तों, आइए देख लेते हैं कितनी सैलरी यहाँ पर मिलती है। तो देखिए दोस्तों, काफ़ी अच्छी सैलरी यहाँ पर राजस्थान स्टाफ नर्स और एएनएम को मिलती है। आइए देख लेते हैं कितना क्या यहाँ पर प्रोसेस रहेगा। जी हाँ दोस्तों, आपकी जो नर्स ग्रेड टू यानी कि जीएनएम स्टाफ नर्स, तो यहाँ पर उनका पे मैट्रिक्स लेवल 11 है और 26,500 फिक्स यहाँ पर सैलरी यहाँ पर मिलती है। अब दोस्तों 26,500 दो साल तक मिलते हैं, लेकिन दोस्तों इसमें से आपका जो एनपीएस न्यू पेंशन स्कीम, जो पहले ओल्ड पेंशन स्कीम लागू था 2004 के बाद अंशदायी पेंशन योजना यानी कि एनपीएस लागू कर दी गई थी। और इसमें क्या होता है दोस्तों, 26,500 का 10% लेस कर लिया जाता है आपका छब्बीस पाँच सौ में से, यानी कि छब्बीस सौ पचास रुपये आपको इसमें से काट लिए जाएंगे एनपीएस के। तो छब्बीस पाँच सौ में से आप यहाँ पर छब्बीस सौ पचास रुपये कम कर सकते हैं, वो आपको सैलरी जीएनएम यानी कि स्टाफ नर्स को दो साल तक मिलेगी। ठीक है, अब दूसरी हम बात करें दोस्तों एएनएम की, तो एएनएम का जो पे मैट्रिक लेवल है वो लेवल आठ, ठीक है, लेवल एट है। और इसमें दोस्तों फिक्स रिम्यूनरेशन है वो है अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपया। ठीक है, अट्ठारह हज़ार पाँच सौ। अब इसमें भी दोस्तों दस प्रतिशत आप इसका एनपीएस काटते हैं तो ये भी कटेगा, तो अट्ठारह हज़ार पाँच सौ का दस प्रतिशत अट्ठारह सौ पचास रुपये आपके इसमें से आप कम कर दीजिएगा। अट्ठारह पाँच सौ में से जो भी आए वो आपको सैलरी इसमें मिलेगी। ये एएनएम और जीएनएम दोनों के लिए मैंने आपको दो साल का बता दिया है। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों परिवीक्षा काल के बाद। उससे पहले मैं आपको एक टेबल दिखाना चाहूँगा। देखिए आपका जो था यहाँ पर देख सकते हैं एल एट, ठीक है, तो एल एट किसका था, एएनएम का।
ठीक है। तो ए एन एम को अठारह पाँच सौ और इसमें से माइनस अठारह सौ पचास कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों आपका था एल इलेवन यानी कि जी एन एम का, ठीक है। तो जी एन एम को जो सैलरी मिलेगी स्टाफ नर्स को छब्बीस पाँच सौ और उसमें से दस प्रतिशत आप लेस कर दीजिए एन पी एस के, ठीक है। तो ये आपको सैलरी दो साल के दौरान मिलेगी जो आपका प्रोबेशन काल होता है, ठीक है। दो साल तक ये सैलरी मिलने वाली है आप लोगों को। दूसरा अब हम, हम बात करें दोस्तों कि आपकी जो दो साल बाद क्या सैलरी होगी, क्या बेसिक पे होंगे, ठीक है दोस्तों, तो वो, वो भी हम इस वीडियो में चर्चा करते हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों आपका जो एल एट था तो आपकी जो जॉब है अट्ठाईस सौ पे ग्रेड की है ए एन एम की, ठीक है। किसकी है? अट्ठाईस सौ ए एन एम की। अब हम बात करें कि जो एल ग्यारह, ठीक है, तो एल ग्यारह देखिए दोस्तों यहाँ पर ये है आपका जी एन एम का, यानी कि जो आपका बेसिक वेतनमान है, जो पे लेवल है वो रहेगा आपका बयालीस सौ ग्रेड पे प्लस देखिए ये बेसिक आपका इसमें रहने वाला है, ठीक है। और इसमें आपका रहेगा, ये आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों दो साल बाद क्या सैलरी मिलेगी, तो सबसे पहले हम बात करेंगे एल एट की। ये पे मैट्रिक्स लेवल है, आपको अब पता होना चाहिए कि आपकी जो है अट्ठाईस सौ पे लेवल था आपका पे ग्रेड, तो अट्ठाईस सौ किसका था, ए एन एम का, ठीक है। तो ए एन एम का जो बेसिक वेतनमान क्या रहेगा दोस्तों, तो यहाँ पर देख सकते हैं एल एट, ठीक है, आपको नज़र आ रहा होगा छब्बीस हज़ार तीन सौ रुपये, ठीक है, छब्बीस हज़ार तीन सौ, ठीक है। तो छब्बीस हज़ार तीन सौ आपका दो साल बाद क्या रहेगा, मूल वेतन जिसको बोलते हैं बेसिक, ठीक है। अब दोस्तों छब्बीस हज़ार तीन सौ ये आपका हो गया मूल वेतन हो गया। अब दोस्तों फिलहाल जो, जो डीए मिल रहा है वो सोलह प्रतिशत है। आप दो साल में मान लीजिए, ये मान के चलिए चौदह प्रतिशत और बढ़ गया, हर छः महीने में बढ़ोतरी होती है इसकी सिक्स मंथ्स में, ठीक है। तो सोलह फ़िलहाल है, तो दो साल में कितना हो गया, सोलह प्लस चौदह आप कर लेंगे तो कितना हो गया, तीस, ठीक है। अब आपका जो मूल वेतन कितना था, छब्बीस तीन सौ, ठीक है, और उसमें आप तीस प्रतिशत इसका छब्बीस तीन सौ का ऐड कर देंगे, ठीक है, वो आपका हो गया। इसके अलावा और भी चीज़ें मिलती हैं दोस्तों इसमें आपको, जैसे H R A house rent allowance, ठीक है, तो ये मिलता है आठ, सोलह और चौबीस, ठीक है। बड़े शहर जैसे जयपुर हुआ, जोधपुर हुआ, इनमें मिलता है आपको, ठीक है, चौबीस, सोलह उससे जो छोटे सिटी हैं और आठ, तो आप कम से कम आठ मान के चलिएगा, ठीक है। तो छब्बीस हज़ार तीन सौ का आठ प्रतिशत वो निकाल लीजिए, प्लस में तीस प्रतिशत वो, ठीक है। अब एक और चीज़ यहाँ पर मिलती है दोस्तों, ट्रांसपोर्ट अलाउंट अलाउंस, ठीक है, टी पी टी, तो वो भी आपका आपके बेसिक के अकॉर्डिंग मिलता है। यानी कहने का मतलब ये है दोस्तों, अगर आप दो साल बाद अगर ए एन एम की हम बात करें तो छब्बीस हज़ार तीन सौ मूल वेतन प्लस इसका आप अड़तीस परसेंट काट लीजिए, यानी कि तीस परसेंट हम महंगाई भत्ते को मान लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक आप लोग देख सकते हैं आठ हज़ार के आसपास ये आपका बनता है, तीस प्रतिशत ये और आठ प्रतिशत और अपन इसका निकालेंगे जो आपका एच आर ए होता है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है आपका जो अगर काट पीट इसकी अगर हम की जाए तो दस प्रतिशत आपका बेसिक प्लस डी ए का यहाँ पर काट किया जाता है। तो दोस्तों कम से कम अगर हम सैलरी की बात करें तो बत्तीस से तैंतीस हज़ार रुपये यहाँ पर ए एन एम को सॉरी मिल जाती है, ठीक है। अब बात करें दूसरे हम जी एन एम की, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा, छब्बीस तीन सौ आपका रहेगा बेसिक प्लस डी ए, ठीक है, जो तीस परसेंट आप मान के चलिए दो साल का, प्लस आठ प्रतिशत आप अगर मान के चलें छोटे शहरों में, ग्रामीण एरिया में, तो आठ परसेंट आप इसका निकाल के चलेंगे, प्लस इसमें ट्रांसपोर्ट जो तकरीबन होगा आपका पंद्रह सौ से सत्रह सौ के आसपास, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपका बत्तीस से तैंतीस हज़ार रुपये आपको दो साल बाद ऑन कैश सैलरी यहाँ पर ए एन एम को मिल जाएगी। अब हम बात करें दोस्तों आपकी है जो बयालीस सौ की, ठीक है, तो इसका वेतनमान रहेगा आपका जो मूल वेतन है सैंतीस हज़ार आठ सौ, ठीक है। तो सैंतीस हज़ार आठ सौ ये जी एन एम के लिए होगा जो आपका बेसिक पे। अब इसका भी हम इतना ही लेके चलेंगे योग, तीस परसेंट इसमें एच आर ए जो इस बेसिक का सैंतीस हज़ार आठ सौ यानी कि सैंतीस सौ अस्सी को आप तीन बार गुना करेंगे वो आपको सैंतीस आठ सौ में योग कर देना है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद इसमें भी यही रहेगा आठ सोलह और चौबीस आपका एच आर ए, यानी एच आर ए का मतलब होता है दोस्तों हाउस हाउस रेंट अलाउंस, ठीक है, मकान किराया भत्ता, ठीक है, जिसको हिंदी में बोला जाता है, तो वो भी आप जोड़ लें। तो ये तकरीबन तकरीबन हम बात करें और इसमें ट्रांसपोर्ट और नर्सिंग में भत्ते वगैरह भी मिलते हैं। तो जी एन एम की हम बात करें तो दोस्तों तकरीबन तकरीबन आपको फिफ्टी थाउजेंड के आसपास, ठीक है, ये आपको यहाँ पर सैलरी मिल जाएगी आफ्टर टू इयर्स, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों ये सैलरी मिलेगी एन एम के लिए बत्तीस से तैंतीस हज़ार रुपये, ठीक है, और जी एन एम के लिए फिफ्टी थाउजेंड के आसपास, ठीक है। ये एक अप्रोक्सीमेट गणना मैंने बताई है, कैलकुलेटर से आप खुद योग भी कर सकते हैं। और हमने डीए को तीस परसेंट माना है दो साल बाद, ठीक है। फिलहाल सोलह प्रतिशत चल रहा है, दो साल यानी कि चार बार बढ़ेगा तो आप चौदह परसेंट यहाँ पर मान सकते हैं, तो तीस के आसपास मान करके तो यहाँ पर ये सैलरी आप लोगों को यहाँ पर मिलेगी। दो साल तक आपको जो मिलने वाला है वो ये मिलेगा कि आपको जो अगर आप ए एन एम हैं तो आपको अठारह हज़ार पाँच सौ माइनस अठारह सौ पचास, जी एन एम है तो छब्बीस पाँच सौ माइनस छब्बीस सौ पचास जो आए वो आपको सैलरी मिलने वाली है। और दो साल के बाद दोस्तों मैंने बता दिया है ए एन एम को बत्तीस से तैंतीस हज़ार और जी एन एम को जो मिलेगा वो आपको मिलेगा लगभग पचास हज़ार के आसपास। अब आप ये पूछेंगे कि इतना अंतर क्यों है दोस्तों, देखिए छब्बीस तीन सौ प्लस देखिए सैंतीस आठ सौ, ठीक है, ये मेन डिफरेंट है बेसिक का, बाकी कुछ भी डिफरेंट इसमें नहीं आने वाला है, ठीक है। दोस्तों ये था आप लोगों के लिए अपडेट राजस्थान नर्सिंग भर्ती 2018 के अभ्यर्थियों के लिए। असमंजस बना हुआ था कितना पैसा हमें मिलेगा दो साल तक और उसके बाद अप्रोक्सीमेट कितना होगा, लगभग मैंने बताया है, ठीक है। और ये कैलकुलेशन आप करके खुद भी देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को उसे सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।